akhilesh yadav ने लालू के दामाद पर दांव क्यों लगाया? क्या उपचुनाव हरियाणा के रिजल्ट के बाद कुछ प्रभावित होगा? क्या हरियाणा में कांग्रेस की हार राजस्थान के उपचुनाव को प्रभावित कर सकती है? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News eighteen के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। देखिए, आप तीन राज्यों में उपचुनाव हैं और उत्तर प्रदेश की नौ सीटें हैं, मध्य प्रदेश की दो सीटें हैं और राजस्थान की सात सीटें हैं जहां पर उपचुनाव होना है। और ये तीनों ही हिंदी भाषी राज्य हैं जहां पर मौजूदा bjp की सरकार है। इन तीन राज्यों की बात करना इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि उत्तर प्रदेश में सपा सर, सपा पार्टी और मध्य प्रदेश में कांग्रेस, साथ ही राजस्थान में भी कांग्रेस पार्टी ये कांटे का मुकाबला देने के लिए तैयार है। मध्य प्रदेश और राजस्थान की बात हम करेंगे, लेकिन इसके पहले हम बात करेंगे यूपी की, क्योंकि यूपी में होने जा रहे नौ उपचुनाव में इस बार कड़ा मुकाबला तो देखा ही जाएगा, क्योंकि नौ सीटों में से ज़्यादा सीटें सपा के खाते में हैं और तीन सीटें bjp के खाते में हैं। इसका हम आपको पूरा विवरण इसलिए देने जा रहे हैं क्योंकि कुछ ऐसे प्रत्याशी हैं जिस पर जिस पर सपा ने दाव खेला है, जो कुछ विवादित भी हैं या फिर यूं कहें कि बड़े बड़े राजनीतिक घरानों से भी आते हैं, और इनके बारे में आपको डिटेल्स दी जाएंगी कि आखिरकार क्यों अखिलेश भैया ने इन नामों पर मुहर लगाई। यहाँ पे देखिए, कांग्रेस के साथ गठबंधन तो कर ही रहे हैं, कुछ सीटें हैं जो कि कांग्रेस को देने की बात कही जा रही थी। फिलहाल अभी इस बारे में कुछ स्पष्ट नहीं है, लेकिन samajwadi party ने जरूर अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं कुछ प्रमुख सीटों से। इनमें जो सबसे ज़्यादा छह जो सीटों में नाम ऐलान किए हैं उनमें से सबसे ज़्यादा है पूर्व सी एम लालू यादव के दामाद तेज प्रताप यादव को जो टिकट दिया गया है करहल सीट से। ये सीट काफ़ी खास है क्योंकि यहाँ से akhilesh yadav खुद चुनावी मैदान में थे। कानपुर की सीमा सी, सीसामऊ सीट से इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी को प्रत्याशी बनाया गया है। और इस तरीके से आप ये देखिए कि इन्हें प्रत्याशी क्यों बनाया गया है, आखिरकार इसका कारण क्या था, क्यों समाजवादी समा, samajwadi party ने इन छह नामों पर मुहर लगाई है। करहल, सीसामऊ, फूलपुर, मिल्कीपुर, कटेहरी और मझवा, ये छह सीटें हैं जहां पर samajwadi party ने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। आपको डिटेल बताने जा रहे हैं। छह में से पांच चेहरे जो हैं वो राजनीतिक घराने से हैं। तेज प्रताप यादव, ये नाम इसलिए भी बहुत सुर्खियों में है क्योंकि अखिलेश के भतीजे हैं, जाहिर सी बात है मैनपुरी से सांसद भी रह चुके हैं, लालू यादव के दामाद भी हैं। ये सपा की पारंपरिक सीट है।
दरअसल करहल सीट से पहले जो अखिलेश भैया हैं वो चुनावी मैदान में उतरे थे और तभी से ये माना जा रहा था कि करहल की सीट अगर खाली होती है तो ये तेज प्रताप यहाँ पर चुनाव लड़ेंगे और वैसे ही हुआ, यहाँ पर तेज प्रताप यादव को चुनावी मैदान में उतारा गया। नसीम सोलंकी, आप ये देखिए कि नसीम सोलंकी इरफान सोलंकी की पत्नी है। इरफान सीसा मऊ से तीन बार विधायक रह चुके हैं। सपा ये मान रही है कि इरफान सोलंकी को फंसाया गया, मुस्लिम होने के नाते उन्हें प्रताड़ित किया गया और ऐसे में सहानुभूति उनके प्रति है और वोट अपने पाले में करने की कोशिश है और यही कारण है कि उनकी पत्नी को चुनावी मैदान में उतारा गया है और उन्हें टिकट दिया गया है। तीसरा नाम है अजीत प्रसाद, सपा सांसद अवधेश प्रसाद के बेटे हैं और कोई चुनाव अभी तक इन्होंने नहीं लड़ा है, पहली बार ही चुनावी मैदान में उतरेंगे और नौ बार विधायक रह चुके हैं अवधेश प्रसाद यहाँ से और इनके बेटे हैं अजीत प्रसाद जिनको टिकट दिया गया है। लंबे समय से कोशिश कर रहे थे कि इनको राजनीति में लाया जाए और ये एक अच्छा मौका माना जा रहा है। अयोध्या सीट जीतने के बाद पार्टी में अवधेश प्रसाद का जो कद है वो बढ़ गया और ऐसे में सपा ने अजीत को टिकट दिया है। शोभावती वर्मा चौथा नाम है। शोभावती वर्मा अम्बेडकर नगर से सपा सांसद लालजी वर्मा की पत्नी है, जिला पंचायत अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। कभी बसपा में एक बहुत बड़ा चेहरा होती थी। लालजी वर्मा का इस सीट पर अच्छा खासा प्रभाव रहा है और लालजी वर्मा ने सपा में आने के बाद भी इस प्रभाव को कायम रखा और ये भी माना जा रहा है कि जो वोटर्स हैं, S C S T voters हैं, वो वोट करेंगे और इस वजह से इनको टिकट दिया गया है। डॉक्टर ज्योति बिंद, देखिए बसपा से तीन बार की विधायक रह चुकी हैं, माफ कीजिएगा तीन बार विधायक रहे डॉक्टर रमेश बिंद की बेटी हैं और रमेश बिंद ने सपा के टिकट से मिर्जापुर लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ा था लेकिन हार गए थे। इस सीट पर बिंद समाज का अच्छा खासा प्रभाव देखा जाता है। आप ये देखिए कि आ, रमेश बिंद ने सपा के टिकट से मिर्जापुर लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ा था लेकिन हार गए, तो उसके बावजूद यहाँ पर ये माना जा रहा था कि उनका अच्छा खासा प्रभाव रहा है और नई पीढ़ी को मौका देते हुए उनकी बेटी को प्रत्याशी बनाया गया है। और अब आपको हम छठवां नाम बताने जा रहे हैं। छठवां नाम है मुस्तफा सिद्दीकी, तीन बार विधायक रह चुके हैं। दो हज़ार दो से दो हज़ार बारह तक ये सोरांव से विधायक चुने गए। दो हज़ार सत्रह में प्रतापपुर सीट से विधायक बने। दो हज़ार बाईस में सपा में शामिल हुए। फूलपुर सीट पर मुस्लिम की संख्या ठीक ठाक है, मतलब कह सकते हैं कि सामान्य से थोड़ा ज़्यादा ही है और ऐसे में मुस्लिम वोटर्स को साधने की भरपूर कोशिश samajwadi party की थी और इस वजह से मुस्तफा सिद्दीकी को चुनावी मैदान में उतारा गया है। ओ बी सी, तीन ओ बी सी को टिकट दिया है। पी डी ए फॉर्मूले का भी ख्याल रखा गया है और पी डी ए फॉर्मूले के तहत ही टिकट दिया गया है। आप ये देखिए कि इसमें दो मुस्लिम एक एस सी को भी टिकट मिला है। छह प्रत्याशियों में से तीन युवा हैं। तेज प्रताप इससे पहले सांसद रह चुके हैं और इस तरीके से आपको बता दें कि congress को सीट्स हैं जिनकी डिमांड कर रही थी लेकिन इसे सिरे से खारिज कर दिया akhilesh yadav ने। और दस सीटें किसके कब्जे में थी, क्यों खाली हुई थी, एक बार डिटेल आपको इसकी भी दे देते हैं। दरअसल आ, करहल सीट akhilesh yadav यहाँ पर थे और कन्नौज से सांसद बन गए, इस वजह से सीट खाली हुई है। मिल्कीपुर अवधेश प्रसाद जो कि फैजाबाद से सांसद बन गए, इस वजह से सीट खाली हुई है। कटहरी से लालजी वर्मा विधायक थे और ये अम्बेडकर नगर से सांसद बन गए, इस वजह से सीट खाली हुई है। कुंदरकी जियाजू जियाजुर रहमान वर्क यहाँ पर विधायक थे, संभल से सांसद बन गए हैं। खैर से अनूप वाल्मीकि हाथरस से सांसद बने और गाजियाबाद सदर से अतुल गर्ग गाजियाबाद के सांसद बन गए हैं। मीरापुर से चंदन चौहान बिजनौर के सांसद बने, फूलपुर से प्रवीण पटेल फूलपुर के सांसद बने, मझवा से विनोद कुमार बिंद भदोही से सांसद बने और सीसा मऊ इरफान सोलंकी सात साल की उनको जेल हुई है और इस वजह से ये सीट खाली हुई है और इस वजह से सीसा मऊ में भी इलेक्शन हो रहा है, उपचुनाव हो रहा है, जहां पर उनकी पत्नी को चुनावी मैदान में उतारा गया है। तो आपने देख लिया कि हम यूपी की जो नौ सीटें हैं, छह में से सपा ने जो अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। मुख्य तौर पर हम samajwadi party के जो लीडर्स घोषित किए गए हैं उनको लेकर खासतौर पर बात कर रहे थे कि जितने भी प्रत्याशी हैं वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, किस वजह से उनको टिकट दिया गया है और बाकी नौ पर अभी भी संशय बरकरार है। अब हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की दो सीटों की, जहां पर विजयपुर और साथ ही साथ बुधनी सीट। आप ये देखिए कि मध्य प्रदेश की जो बुधनी सीट है बहुत ही खास सीट है, bjp की पारंपरिक सीट मानी जाती है। लगातार पूर्व सी एम मौजूदा कृषि केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान यहां से जीतते आए थे और अच्छे खासे वोटों के साथ जीत का अंतर होता था। उन जाहिर सी बात है मामा कहलाते हैं और सब उनको बढ़ चढ़कर वोट भी देते हैं और वो अब केंद्र की राजनीति में सक्रिय हो चुके हैं, इस वजह से ये सीट खाली हुई थी और इस वजह से यहाँ पर अब चुनावी उपचुनाव हो रहे हैं। अभी से ही मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है शुरू कर दिया है। और अब हम बात करेंगे विजयपुर सीट की। रामनिवास रावत आप अच्छे से जानते हैं, congress के बहुत बड़े नेता थे जिन्होंने लोकसभा इलेक्शन के समय में ही इस्तीफा दे दिया congress से, bjp में शामिल हो गए और इस वक्त मोहन कैबिनेट में अच्छी खासी जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। अब हम देखिए मध्य प्रदेश में congress के साथ मुख्य मुकाबला है भाजपा का, लेकिन ऐसा माना जा रहा है क्योंकि जब भी जब भी प्रदेश में उपचुनाव हुए हैं ज़्यादा से ज़्यादा सीटें मौजूदा सरकार यानी कि भाजपा के खाते में ही गई हैं। और अभी से मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बैठकें लेना शुरू कर चुके हैं, कसावट पूरी हो चुकी है, बशर्ते जीतू पटवारी इस वक्त उतने ज़्यादा एक्टिव नजर नहीं आ रहे हैं जितना bjp के लीडर्स दिखाई दे रहे हैं। बात करेंगे राजस्थान की सात सीटों पर। देखिए राजस्थान में हरियाणा के चुनाव के बाद अच्छा खासा प्रभाव देखा जा रहा है क्योंकि हरियाणा में congress बहुत ज़्यादा उत्साहित थी, आप कह सकते हैं कि ओवर कॉन्फिडेंस भी थी और ये माना जा रहा था कि अगर हरियाणा में जीत कर आती है congress तो जो सात सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं राजस्थान में, उनमें भी congress के लिए डगर थोड़ी सी आसान हो जाएगी। लेकिन हुआ बिल्कुल विपरीत। यहाँ पर हरियाणा में congress की हार हो गई। हालांकि सीट ज़रूर बढ़ी है लेकिन जो हार हुई है उसके बाद से congress थोड़ी सी डरी हुई है क्योंकि हरियाणा की राजनीति का जो असर है वो इस वक्त राजस्थान की राजनीति में भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर सात सीटों पर जो उपचुनाव होने जा रहे हैं इसके लिए congress और bjp में मुख्य मुकाबला होता है, लेकिन देखना यह है कि उपचुनाव के परिणाम क्या आते हैं। हालांकि congress दोनों ही राज्यों में भरपूर कोशिश कर रही है।
एक तरफ उत्तर प्रदेश में सपा जो पार्टी है वो भरपूर कोशिश कर रही है कि ज़्यादा सीट्स बढ़ाई जाएं और ये दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। बाकी आपकी इन तमाम सीटों को लेकर क्या कुछ राय है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान को लेकर, तीनों ही राज्यों के लोग बताएं कमेंट बॉक्स करके। और बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क एटीन के साथ। नमस्कार।